जय माँ। उत्तम एक जिज्ञासु साधक था। उत्तम हर बार श्री माताजी से पूछता रहता, माँ, तुम इसके बारे में क्या सोचती हो? हाँ और वो वो जो बात थी, उसके बारे में आपके विचार क्या है? श्री माताजी ये सब सुनती रहती। एक दफ़ा स्मित के साथ उनके मस्तक पर श्री माताजी ने प्रेम से अपना हस्त फैलाया और वो बोली, उत्तम, मैंने तुमको कितनी बार कहा है कि पिछले चालीस साल से मैं कुछ सोचती ही नहीं हूँ। मैंने सोचना बंद कर दिया है। मैं देखती हूँ, दर्शन करती हूँ और दर्शन के आधार पर कार्य करती हूँ। मैं समझती हूँ कि अब तुम्हें ये पूछना बंद करना पड़ेगा कि मैं क्या सोचती हूँ। दिन में तीन बार गुड्डू श्री माता जी के पास जाता रहता। श्री माता जी उनको रहस्यवाद और हस्तरेखा शास्त्र सिखाती रहती। गुड्डू श्री माता जी के पास बहुत ही समय बिताता था। श्री माता जी उनसे जवाब देते, मेरे पास ज़्यादा समय नहीं है। आप सब ये भौतिक माँ के पास आते हो। आंतरिक माँ, भीतरी माँ को प्राप्त करने का प्रयत्न क्यों नहीं करते? गुड्डू श्री माताजी के शब्दों में छिपा हुआ अर्थ और उनका मर्म प्राप्त नहीं कर सकता था। वो ऐसा समझने लगा कि श्री माताजी मुझको दूर कर रही है। श्री माताजी के देह त्याग के बाद वो समझ सका कि सच्ची माँ तो अंतःस्थ सर्वव्यापी दिव्य माँ है। एक बार श्री माताजी ने आश्रम के इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट के हेड से पूछा, बुला, क्या मैं एक छोटा सा इलेक्ट्रिक वायर ले सकती हूँ? बुला ने संकोच से कहा, माँ, आप मुझे हुक्म क्यों नहीं करती? ये सब तो आपका दिया ही है, फिर पूछना क्या?
श्री माता जी ने जवाब दिया, कैसे मांगूं? ये उदाहरण भी मुझे ही आपको सिखाना होगा। कुछ मेरा नहीं है, सब कुछ महर्षि ने दिया है। हम सब उनके पास से मांगते ही लेते हैं। जय माँ।